राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद के केंद्रीय शैक्षिक प्रौद्योगिकी संस्थान के रेडियो प्रभाग द्वारा प्रस्तुत है। प्राथमिक कक्षा के प्रशिक्षणार्थी अध्यापकों के लिए कार्यक्रम एकलव्य।
आपने एकलव्य का नाम तो सुना होगा। जैसा कि आप जानते ही हैं, हमारे देश में अनेक जाति के लोग रहते हैं। इन्हीं अनेक जातियों में एक जाति है भील जाति। एकलव्य भील जाति के राजा हिरण्यधनु का पुत्र था। एक बार एकलव्य के पिता हिरण्यधनु शिकार के लिए गए तो एकलव्य ने माँ से पूछा,
माँ माँ, पिताजी कहाँ गए हैं?
बेटा एकलव्य, तुम्हारे पिता जंगली जानवरों के शिकार के लिए गए हैं। वे हम भीलों के राजा हैं ना, इसीलिए सबकी रक्षा का भार तो उन्हीं पर है।
माँ, मैं भी पिताजी के साथ शिकार खेलने जाया करूँगा और माँ, तेरे लिए बहुत सुंदर हिरन की खाल लाऊँगा।
<laughs> जरूर जाना बेटे, पर तुम तीर चलाना तो सीख लो।
मैं तीर चलाना ज़रूर सीखूँगा माँ। ऐसा निशाना लगाना सीखूँगा कि सब देखते रह जाएँगे।
शाबाश बेटे, पर कुछ भी सीखने के लिए गुरु की जरूरत होती है।
गुरु? किसे बनाऊँगा गुरु?
तुम भी किसी को गुरु बनाकर धनुर्विद्या तो सीखो।
अच्छा माँ।
उस समय तो एकलव्य माँ की बात सुनकर चुप हो गया, मगर एक प्रश्न उसके दिमाग में घूमता ही रहा कि तीर चलाना सीखने के लिए वो गुरु किसको बनाए। वो कोई फैसला न कर सका। एकलव्य के पिता शिकार से लौटे तो उसने उनसे पूछा।
पिताजी, धनुर्विद्या सिखाने के लिए सबसे अच्छा गुरु कौन है?
धनुर्विद्या सिखाने के लिए तो गुरु द्रोणाचार्य का चारों ओर नाम है।
अच्छा पिताजी, गुरु द्रोणाचार्य कहाँ रहते हैं?
<laughs> हस्तिनापुर के पास उनका आश्रम है। कौरव और पांडव उन्हीं से अस्त्र शस्त्र चलाना सीख रहे हैं। पर तुम ये सब क्यों पूछ रहे हो?
मैं भी उनसे धनुर्विद्या सीखना चाहता हूँ।
एकलव्य बेटा ये तुम क्या कह रहे हो?
हाँ पिताजी, मुझे उन्हीं से ये विद्या सीखनी है। मुझे आशीर्वाद दीजिए।
अच्छा बेटा, भगवान तुम्हें सफल करे।
एकलव्य अपनी लगन का पक्का था। जो बात सोच लेता, उसे पूरी करके रहता। आखिर वो पहुँच ही गया गुरु द्रोणाचार्य के आश्रम में।
गुरुदेव के चरणों में प्रणाम करता हूँ।
आयुष्मान भव। तुम कौन हो बालक? और मेरे आश्रम में किस लिए आए हो?
गुरुदेव, मैं भीलराज हिरण्यधनु का पुत्र एकलव्य हूँ। मैं धनुर्विद्या सीखना चाहता हूँ। मेरे पिता ने बताया है कि धनुर्विद्या सिखाने में आपकी कीर्ति चारों ओर है। मैं बहुत विश्वास और लगन के साथ आपके पास आया हूँ। आप आप मुझे अपना शिष्य बना लें।
हम्म ये बालक देखने से ही कितना योग्य और दृढ़ निश्चयी लगता है। ये मेरे सभी शिष्यों से अधिक निपुण बनेगा। पर मैंने अर्जुन से कहा था कि धनुर्विद्या में मेरा कोई भी शिष्य उससे ज़्यादा निपुण नहीं बनेगा। यदि मैंने एकलव्य को अपना शिष्य बना लिया तो अर्जुन को दिया गया वचन झूठा हो जाएगा।
गुरुदेव, क्या सोच रहे हैं?
अब एकलव्य, मैं तुम्हें अपना शिष्य नहीं बना सकता। तुम लौट जाओ पुत्र।
गुरुदेव, मैं बहुत दूर से आया हूँ। मैंने आपको ही अपना गुरु माना है। आपसे धनुर्विद्या सीखे बिना मैं वापस घर नहीं जाऊँगा। मुझे निराश ना करें। मुझ पर कृपा करके मुझे अपना शिष्य बना लें।
वत्स, मैं तुम्हारी इच्छा शक्ति और लगन की प्रशंसा करता हूँ, किंतु मेरे पास समय नहीं है। मैं राजकुमारों को शिक्षा देने में व्यस्त हूँ। मेरे पास और किसी को शिष्य बनाने के लिए समय नहीं है। तुम लौट जाओ पुत्र।
एकलव्य निराश होकर वहाँ से चल दिया। पर उसने गुरु द्रोणाचार्य से धनुर्विद्या सीखने का जो निश्चय कर लिया था, उससे वो पीछे नहीं हटना चाहता था। वो पास के जंगल में ही ठहर गया। उसने पत्थर से द्रोणाचार्य की एक मूर्ति बनाई। उसी को अपना गुरु मानकर धनुष बाण चलाने का अभ्यास शुरू कर दिया। उसने रात दिन, सर्दी, गर्मी, बरसात किसी की परवाह नहीं की। लगातार मेहनत करने से वो निशाना लगाने में निपुण हो गया। एक दिन एकलव्य रोज की तरह अभ्यास कर रहा था कि तभी उसे कुत्ते के भौंकने की आवाज़ सुनाई दी।
ओह, ये कुत्ता कहाँ बोल रहा है? मेरा ध्यान बार-बार भंग कर देता है। देखूँ कहाँ है? दिख तो नहीं रहा। ओह, ये आवाज़, ये यूँ नहीं मानेगा। जहाँ भी हो, इसकी आवाज़ सुनकर ही इसकी ओर तीर चलाता हूँ, तभी चुप होगा ये। आ, आ, ये ले।
वाकई केवल आवाज़ से ही दिशा का अंदाज़ा लगाकर एकलव्य ने कुत्ते का मुँह तीर से बंद कर दिया। वो कुत्ता कौरवों और पांडवों का था। अपने कुत्ते का मुँह इस प्रकार तीरों से बिंधा देखकर कौरव पांडव हैरान हो गए। वो तीर मारने वाले को इधर-उधर ढूँढने लगे। कुछ दूर जाकर उन्होंने देखा कि एक सांवले रंग का किशोर, जिसके सिर पर जटाएँ हैं और जो हिरण की खाल पहने है, कंधे पर तरकश और हाथों में धनुष बाण लिए खड़ा है। उसके चेहरे पर अनोखी चमक है। उन्होंने एकलव्य से पूछा,
इस कुत्ते का मुँह तीरों से तुमने बींधा है?
हाँ, मैंने ही इसकी आवाज़ सुनकर तीर चलाए थे। ये मेरे अभ्यास में रुकावट डाल रहा था।
तुमने ये बाण चलाना किससे सीखा?
गुरुदेव द्रोणाचार्य ही मेरे गुरु हैं।
गुरु द्रोणाचार्य, ये कैसे हो सकता है?
चलो गुरुदेव से ही पूछते हैं।
हाँ चलो चलें। गुरुजी गुरुजी, ये देखिए, एक भील बालक ने केवल आवाज़ सुनकर ही हमारे कुत्ते का मुँह तीरों से बंद कर दिया है और उसके कहीं चोट भी नहीं लगी है।
देखो, आश्चर्य, अद्भुत। ये तो अवश्य किसी निपुण व्यक्ति का कमाल है।
गुरुजी, आपने तो कहा था कि धनुर्विद्या में अर्जुन से बढ़कर मेरा कोई शिष्य नहीं होगा।
हाँ, किंतु वो बालक कहता है कि वो आपका शिष्य है।
मेरा शिष्य, लेकिन अच्छा, चलो वहीं चलकर देखते हैं।
वो सब एकलव्य के पास पहुँचे तो द्रोणाचार्य को देखकर एकलव्य ने पूरी भक्ति से उनकी पूजा की और चरणों में प्रणाम किया।
प्रणाम गुरुदेव, मैं एकलव्य, आपका शिष्य, आपका स्वागत करता हूँ।
आयुष्मान भव। एकलव्य, तुम मेरे पास आए थे, लेकिन मैंने तो तुम्हें अपना शिष्य बनाने से इनकार कर दिया था।
इसीलिए गुरुदेव, मैंने आपकी मूर्ति बनाई और उसे ही गुरु मानकर धनुष बाण चलाने का अभ्यास शुरू कर दिया।
एकलव्य, वत्स, मैं तुम्हारी लगन और प्रतिभा देखकर बहुत प्रसन्न हुआ। सचमुच धनुर्विद्या में तुम सबसे आगे हो, किंतु
किंतु क्या गुरुदेव, क्या मुझसे कोई भूल हुई है?
नहीं वत्स, नहीं। तुमने मुझे अपना गुरु माना है ना?
जी गुरुदेव।
तो क्या हर शिष्य की तरह तुम विद्या प्राप्त करने के बदले में गुरु दक्षिणा देने को तैयार हो?
हाँ, जो गुरु दक्षिणा आप मांगेंगे मैं देने को तैयार हूँ। आज्ञा करें गुरुदेव।
एकलव्य, तुम अपने दाएँ हाथ का अंगूठा काटकर मुझे गुरु दक्षिणा में दो।
बस इतनी सी बात, जैसी आपकी आज्ञा। अ, अ, आ, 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 ये लीजिए, दाएँ हाथ का अंगूठा आपके चरणों में समर्पित है।
एकलव्य, तुमने तो सचमुच छुरी से अपना अंगूठा काटकर मुझे दे दिया। वत्स, तुम सचमुच महान हो। तुम्हारी गुरु भक्ति की कोई सीमा नहीं। गुरु भक्ति के लिए हमेशा तुम्हें याद रखा जाएगा। तुम अद्वितीय हो एकलव्य, अद्वितीय हो।
अभी आप सुन रहे थे कार्यक्रम एकलव्य। आलेख अर्चना प्रभाकर, कलाकार वीना होरा, राकेश शर्मा, सरोजनी प्रीतम, सुरेंद्र सेठी, सुषमा कौशिक, मालती और भानु भटनागर। विषय संयोजन स्वर्णा गुप्ता, ध्वन्यांकन दीपक पांडे और पुष्पलता, निर्माण सहयोग वंदना निगम, निर्माण एवं प्रस्तुति प्रभुदयाल खट्टर तथा परियोजना निर्देशन डॉक्टर एल जी सुमित्रा।